तो गाइस branch एप्लीकेशन में एक अपडेट आ चुका है। अब branch एप्लीकेशन से आप बड़ी अमाउंट की loan ले सकोगे। अब जिन लोगों को पता नहीं उसको मैं बता दूं कि branch एप्लीकेशन एक rbi registered NBFC approve application है और आप सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर पूरे पचास हज़ार रुपये की loan branch एप्लीकेशन से अब ले सकोगे। और अगर आप एक सेलिड पर्सन हो तो यहाँ पर आप सेलिड का प्रूफ देके उससे भी बड़ी अमाउंट की loan ले सकोगे। और आपका सिबिल स्कोर कम है और आपकी उम्र सिर्फ अठारह ईयर है तो भी आपको ए एप्लीकेशन से आसानी से loan मिल जाती है। तो क्या अपडेट आया है, अब यहाँ पर loan अप्लाई कैसे करना है, सारी जानकारी इस वीडियो में हम बताएंगे। यहाँ पर हम loan अप्लाई करने से लेकर उसे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने तक का प्रोसेस बताएंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेंगे। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरीके से न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में इस एप्लीकेशन की लिंक मिल जाएगी, वहां पर क्लिक करके ये वाले एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हो। इसकी हम रेटिंग की बात करें तो 4.5 की रेटिंग है और 10 मिलियन से भी ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया हुआ है। और आप इसके रिव्यू वगैरह भी देखोगे तो सारे रिव्यू यहाँ पर आपको अच्छे ही देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर हम इसके डिटेल की बात करें और अपडेट की बात करें तो अब इसमें अपडेट ये आया है कि अब इस एप्लीकेशन से आप एक नहीं बल्कि 2 लाख रुपए तक की loan ले सकते हो। पहले यहाँ पर आपको सिर्फ 1 लाख रुपए की loan मिलती थी, लेकिन अब यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन से पूरे 2 लाख रुपए तक की loan ले सकते हो। और यहाँ पर आपको जो भी loan मिलेगी वो एक rbi registered NBFC approve company के थ्रू ही मिलेगी और इसकी एनबीएफसी है branch खुद ही, जिनके द्वारा ही यहाँ पर लिमिट प्रोवाइड की जाती है। अब दोस्तों आप सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर loan लेने जाओगे तो आपको पचास हज़ार रुपये तक की loan मिलेगी, लेकिन अगर आपके पास कोई भी सैलरी का प्रूफ है तो यहाँ पर आप 2 लाख रुपए तक की loan ले सकते हो। ठीक है, तो कैसे loan अप्लाई करना है, कैसे उसे अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना है, वो सारा कुछ जानने के लिए हमें इस एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। तो हम यहाँ पर इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। जैसे हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो सबसे पहले हमसे यहाँ पर मोबाइल नंबर पूछा जाएगा। मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करेंगे और वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर ऑटो में ही एंटर हो जाएगा और हमारा मोबाइल नंबर ऑटो में ही वेरीफाई हो जाएगा। यहाँ पर आप देखोगे तो हमारा मोबाइल नंबर यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है। अब यहाँ पर हमें ईमेल आईडी वेरीफाई करनी है, तो उसके लिए नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू विथ गूगल, उस पर हमें क्लिक करना है। तो हमें रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा ईमेल आईडी वाले सेक्शन में, जहाँ से हमें एक ईमेल आईडी चूज कर लेनी है जो ईमेल आईडी हम इस एप्लीकेशन के साथ लिंक करना चाहते हैं। ईमेल आईडी चूज करने के बाद यहाँ पर हमें इसे परमिशन देना होगा, तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा एग्री एंड शेयर, उस पर हमें क्लिक कर देना है। तो हमारी ईमेल आईडी यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगी और हम पहुँच जाएंगे इस एप्लीकेशन के होम पेज में। अब होम पेज में नीचे देखोगे तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिखेंगे। इसमें से लास्ट के जो दो ऑप्शन है वो हमारे लिए किसी भी काम का नहीं है, हमें इसे छोड़ देना है। यहाँ पर पहला दो ऑप्शन है, एक है होम, एक है loan. तो हमें loan वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने loan अप्लाई करने का ऑप्शन यहाँ पर आ जाएगा, जिसमें यहाँ पर भी बताया गया है कि आप इस एप्लीकेशन से पाँच सौ रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये तक के loan ले सकते हो। तो अब इसे अप्लाई करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा स्टार्ट योर loan एप्लीकेशन, उस पर हमें क्लिक करना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा और यहाँ पर कुछ परमिशन पूछी जाएगी। तो यहाँ पर अलाउ एक्सेस पर क्लिक करके सारी परमिशन को अलाउ कर देना है। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा।
अब यहाँ पर हमें आईडी वेरीफाई करनी है तो उसके लिए क्या क्या चीज़ की जरूरत पड़ेगी वो बताया हुआ है। तो एक तो आधार कार्ड की जरूरत पड़ेगी, पैन कार्ड, सेल्फी और इनकम डिटेल हमें देनी होगी। क्योंकि यहाँ पर दोस्तों आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर loan मिलेगी तो आपको इनकम डिटेल में क्या डालना है वो मैं आपको अभी सजेस्ट करूँगा। अब यहाँ पर हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले हमें आधार कार्ड की डिटेल देनी है। तो अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है तो आप डिजी लॉकर के थ्रू भी यहाँ पर आधार कार्ड की डिटेल दे सकोगे, अदरवाइज मैन्युअली भी आप आधार कार्ड का फ्रंट फोटो और बैक फोटो भी अपलोड कर सकोगे। तो हम यहाँ पर डिजी लॉकर के थ्रू आधार कार्ड वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड इज ओटीपी वेरिफिकेशन, उस पर हमें क्लिक करना है। तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और हमें रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा डिजी लॉकर पर, जिसमें यहाँ पर हमें आधार कार्ड नंबर एंटर करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो हमारे आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर हम एंटर करेंगे और सबमिट पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद हमसे यहाँ पर डिजी लॉकर का सिक्स डिजिट का पिन पूछा जाएगा, वो यहाँ पर हमें एंटर करना है और डन पर क्लिक कर देना है। डन करने के बाद यहाँ पर हमसे कुछ परमिशन पूछी जाएगी, उसे हम अलाउ करेंगे तो हमारा आधार कार्ड वेरीफाई यहाँ पर सक्सेसफुली हो जाएगा। और हमारे सामने आएगा नेक्स्ट स्टेप, जिसमें हमें एक सेल्फी देनी होगी। तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा कैप्चर सेल्फी, उस पर हमें क्लिक करना है। तो हमसे कैमरा की परमिशन पूछी जाएगी, उसे हम अलाउ करेंगे तो हमारे सामने फ्रंट कैमरा ओपन हो जाएगा, जिसमें हमें क्लियर से सेल्फी क्लिक कर लेनी है और यहाँ पर इसे अपलोड कर देनी है। तो हमसे यहाँ पर कुछ पर्सनल डिटेल पूछी जाएगी, जिसमें यहाँ पर हमारा फुल नेम एंटर करना है, जो हमारे पैन कार्ड में हो सेम वैसा ही। उसके बाद यहाँ पर हमारा पैन कार्ड नंबर एंटर करना है, डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है, जेंडर चूज करना है और स्ट्रीट एड्रेस में यहाँ पर आधार कार्ड में हमारे जो एड्रेस है वो सेम एड्रेस यहाँ पर हमें दे देना है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर हमारी सिटी एंटर करनी है, हमारा पिन कोड नंबर एंटर करना है और स्टेट एंटर करना है। उसके बाद इस वाले बॉक्स पर टिक करके कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू करेंगे तो हमसे यहाँ पर इनकम डिटेल पूछी जाएगी। अब इनकम डिटेल में सबसे पहले हमारा इनकम टाइप चूज करना है कि हम सेलेक्ट पर्सन है, सेल्फ एम्प्लॉय है, अनएम्प्लॉय है या अदर है, इनमें से जो भी हो यहाँ पर हमें सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि यहाँ पर कोई भी आपसे इनकम का प्रूफ नहीं पूछा जाएगा, तो आपको हमेशा यहाँ पर सेलेक्ट पर्सन ही चूज करना है, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप सेलेक्ट पर्सन चूज कर लोगे तो नीचे यहाँ पर आपकी मंथली इनकम पूछी जाएगी। तो मंथली इनकम में भी यहाँ पर बहुत सारी इनकम आएगी, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि आपको यहाँ पर ये जो बीस वाली इनकम है दस हज़ार रुपये से लेके उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे, वही यहाँ पर आपको सिलेक्ट करनी है और उसके बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो अब यहाँ पर हमसे बैंक की डिटेल पूछी जाएगी। अब बैंक डिटेल में आपको एक बात हमेशा ख्याल रखनी है कि आपने branch में जो नाम से अकाउंट बनाया है वही नाम से आपका बैंक अकाउंट होना चाहिए, तो ही आपके बैंक अकाउंट में मनी ट्रांसफर होगी, अदरवाइज नहीं होगी, ठीक है। तो बैंक डिटेल में सबसे पहले यहाँ पर आपको बैंक का नाम चूज करना है और यहाँ पर अकाउंट नंबर एंटर कर देना है और उसके बाद सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो आपके बैंक डिटेल वेरीफाई होगी और बैंक डिटेल वेरीफाई होने के बाद आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, सिबिल स्कोर सब कुछ चेक होगा और आपको अभी एक लिमिट दे दी जाएगी। हमारे केस में आप देखोगे तो हमें चार हज़ार रुपये की लिमिट यहाँ पर इन्होंने तुरंत ही दे दी है। हम यहाँ पर पाँच सौ रुपये से लेकर चार हज़ार रुपये के loan में से कोई भी अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। अब दोस्तों इनमें से कोई भी अमाउंट आप अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करोगे तो सारे केस में प्रोसेस सेम ही रहेगा। तो मुझे loan की जरूरत नहीं है तो मैं एक छोटी अमाउंट अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं पाँच सौ रुपये चूज करूँगा और कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर हमारा पाँच सौ रुपये ऐड हो जाएगा। अब यहाँ पर हमें टर्म सिलेक्ट करना है तो उस पर हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने दो टर्म्स आएंगे। हम इस loan को इकतीस दिन के लिए भी ले सकते हैं और बासठ दिन के लिए भी ले सकते हैं।
तो हम यहाँ पर इकतीस दिन चूज करते हैं तो यहाँ पर हमारा टर्म्स ऐड हो जाएगा और यहाँ पर हमारी loan पर कितना कितना फीस एंड चार्ज लगाया जाएगा वो बताया हुआ है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो हम पाँच सौ रुपया के loan लेते हैं तो बावन रुपया प्रोसेसिंग फीस लगाई जाएगी और ये बावन रुपया काट के चार सौ अड़तालीस रुपया हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो गए। उसके अलावा अठारह रुपया इंटरेस्ट लगाया जाएगा और हमें टोटल पाँच सौ अठारह रुपया repayment करना है। तो हम इसका टोटल कैलकुलेट करें तो अगर हम पाँच सौ रुपये के loan यहाँ से लेते हैं तो हमें सत्तर रुपया जितना ज़्यादा चुकाना रहेगा सिर्फ इकतीस दिन के अंदर। तो ये कोई ज़्यादा महंगा नहीं है, सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर हमें loan प्रोवाइड की जाती है, तो इतना चार्ज तो हमें देना पड़ सकता है। अब इसके सारे डिटेल देखने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा व्यू loan डिटेल, उस पर हम क्लिक करते हैं तो इस loan के सारे डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। और फीस एंड चार्ज देखने के लिए भी यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा व्यू फीस डिटेल, उस पर क्लिक करेंगे तो हमारे फीस की सारी डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। ठीक है, तो अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी loan अमाउंट और टेन्योर चूज कर लेना है और उसके बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो हमारे सामने बैंक अकाउंट आ जाएगा। अगर बैंक अकाउंट आपका ऐड नहीं है तो यहाँ से आप ऐड कर सकोगे, अदरवाइज आपने पीछे जो बैंक अकाउंट ऐड किया होगा वो यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, तो उसे एज it is रहने देना है और यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने loan एग्रीमेंट आ जाएगा, जिसमें हमारी और हमारी loan की सारी डिटेल रहेगी कि कितना कितना फीस एंड चार्ज पर आपके loan आपको मिलने वाले हैं। उसे एक बार अच्छे से देख लेना है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके इस वाले बॉक्स पर टिक कर देना है और एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो हमारी ये जो loan अमाउंट है वो हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होने के लिए प्रोसेसिंग में चली जाएगी। और यहाँ पर हमारी loan की डिटेल भी बताई हुई है कि पाँच सौ रुपया की हमारी loan है, उस पर अठारह रुपया इंटरेस्ट लगाया जाएगा, पाँच सौ अड़तालीस रुपया हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होगा और पाँच सौ अठारह रुपया हमें टोटल repayment करना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ा हमें वेट करना होगा। यहाँ पर बताया गया है कि विद इन बारह घंटे के अंदर हमारी ये loan अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगी, लेकिन बारह घंटे तक का समय नहीं लगेगा, तुरंत ही हमारे बैंक अकाउंट में ये loan अमाउंट ट्रांसफर हो जाती है। उतने में दोस्तों यहाँ पर ऊपर आप देख सकते हो हमारे बैंक की तरफ से हमें मैसेज मिल चुका है, उसे हम ओपन करके भी आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे तो हमारे ये जो पाँच सौ रुपये की loan थी उसमें से चार सौ अड़तालीस रुपया हमारे बैंक अकाउंट में सक्सेसफुली ट्रांसफर हो चुका है। इसे हम बैक करके फिर से एप्लीकेशन में आते हैं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो हमारी ये जो loan अमाउंट है वो हमारे बैंक अकाउंट में सक्सेसफुली ट्रांसफर हो चुकी है। तो ऐसे सिंपल तरीके से मात्र पाँच मिनट के अंदर आप ब्रांच एप्लीकेशन से अब loan ले सकोगे। पहले दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे प्रॉब्लम आते थे, उसके बैंक अकाउंट में loan अमाउंट ट्रांसफर नहीं होती थी, वो सारे प्रॉब्लम अब शायद खत्म हो चुके हैं। मैंने आज जिस भाई का loan अप्लाई किया है उसको मात्र दो मिनट के अंदर उसके बैंक अकाउंट में मनी आ चुकी थी। ठीक है, तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलो। और आपको एप्लीकेशन कैसे लगी, क्या आपको यहाँ पर loan मिली है या नहीं, वो मुझे कमेंट में जरूर बताना। और डिस्क्रिप्शन में इस एप्लीकेशन की लिंक दी हुई है, वहाँ पर क्लिक करके ये वाले एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हो और loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए दोस्तों मिलते हैं और ऐसे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।